हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK GS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है आपका, in which country the inflation rate increase by 37.97%। आपको बताना है कौन से देश में जो है वो महंगाई 37% बढ़ गई है। मतलब सोच सकते हो आप, 37% महंगाई अगर किसी देश में बढ़ जाएगी तो उस देश की क्या हालत होगी। श्रीलंका, यूक्रेन, पाकिस्तान या फिर बांग्लादेश। तो पाकिस्तान जो है इसकी इन्फ्लेशन रेट 37.97% बढ़ चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state Ahmednagar city renamed as Ahilya Nagar. आपको बताना है भारत का कौन सा राज्य है जिसमें अहमदाबाद सॉरी अहमदनगर सिटी को नाम बदल के अहिल्यानगर सिटी रख दिया गया है। मतलब अहमदनगर शहर से अहिल्यानगर रख दिया गया है। तो कौन सा राज्य है वो? उड़ीसा, राजस्थान, महाराष्ट्र या फिर उत्तर प्रदेश। तो वो राज्य है आपका ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, the D O S stands for. Basically अब आपको डी ओ एस का फुल फॉर्म बताना है। Dock operation system, data output system, data operating system या फिर डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number D, disk operating system is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, which city is known as diamond city of India. अब आपको बताना है हीरो का शहर कौन से शहर को कहते हैं, नासिक, सूरत, मुंबई या फिर हैदराबाद। तो देखिए डायमंड सिटी हम किसको कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी सूरत को कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who has become the world's number 1 javelin thrower in the world ranking. अब आपको बताना है वर्ल्ड रैंकिंग में दुनिया के सबसे नंबर 1 जैवलिन थ्रोवर कौन बने हैं, अरशद वारसी, जूलियन बेबर, असद अहमद या फिर नीरज चोपड़ा। तो ये हमारे option number D Neeraj Chopra बने हैं। ठीक है, बहुत प्राउड की बात है ये। Who is the winning team of men's Asia junior cup 2023। अब आपको बताना है men's Asia junior hockey cup की विनर टीम कौन सी रही है, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर अफगानिस्तान। तो देखिए इसकी जो विनर टीम रही है men's Asia junior hockey cup की, ये रही है आपके भारत देश, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, according to the recent Forbes report who has become the world's most valuable football club. अब आपको बताना है फोर्ब्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे वैल्यूएबल फुटबॉल क्लब कौन सा है, Barcelona, Manchester United, Real Madrid या फिर सऊदी यूनाइटेड। तो देखिए अगर बात करें फोर्ब्स रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सबसे वैल्यूएबल फुटबॉल, फुटबॉल क्लब की, तो ये है आपका option number C, Real Madrid. अगला क्वेश्चन है, recently who is going to become the first solar city of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का ऐसा कौन सा शहर है जो solar city of Madhya Pradesh शहर के नाम से जाना जाएगा, उज्जैन, इंदौर, सांची या फिर खंडवा।
तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी सांची। अगला क्वेश्चन है who is the agriculture and farmers welfare minister of India. अब आपको बताना है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है भारत के? राजनाथ सिंह, जगदीप धनखड़, नरेंद्र सिंह तोमर या फिर मनसुख मंडाविया। तो देखिए फार्मर्स एंड वेलफेयर मिनिस्टर हैं आपके नरेंद्र सिंह तोमर, राजनाथ सिंह हो गए आपके डिफेंस मिनिस्टर, जगदीप धनखड़ हो गए आपके वाइस प्रेसिडेंट भारत के, और ये हो गए आपके Mansukh Mandaviya health minister, health minister, ठीक है। राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर, जगदीप धनखड़ आपके vice president of India, Narendra Singh Tomar आपके फार्मर वेलफेयर मिनिस्टर हो गए, और ये मनसुख मंडाविया आपके हेल्थ मिनिस्टर हो गए। अगला क्वेश्चन है who has become the fiftieth chief justice of India. Bharat के पचासवें, अब आपको बताना है कि भारत के पचासवें चीफ जस्टिस कौन रहे हैं? एन वी रमन्ना, उदय उमेश ललित, धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ या फिर डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। तो देखिए भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश रहे हैं ये रहे हैं आपके धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है which state government has launch school of eminence project. कौन से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा school of eminence project launch किया गया? हरियाणा, सिक्किम, पंजाब या फिर मध्य प्रदेश। तो देखिए ये पंजाब, पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है which state government has launch Ladli Behn Yojana. कौन से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लाडली बहन योजना लॉन्च किया गया? हरियाणा, सिक्किम, पंजाब या फिर मध्य प्रदेश। तो देखिए ये कौन से स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? मध्य प्रदेश। इससे पहले हमने देखा स्कूल ऑफ इमिनेंस प्रोजेक्ट, वो था हमारा पंजाब। अगला क्वेश्चन है what is the theme of world no tobacco day 2023। अब आपको बताना है वर्ल्ड नो तबाकू डे का थीम क्या रहा है, जो कि 31 मई मतलब थर्टी फर्स्ट ऑफ मई को सेलिब्रेट किया गया। तो stop growing tobacco, we need food not tobacco, say no to tobacco या फिर अवॉइड तबाकू बी हेल्दी। तो देखिए वर्ल्ड नो तबाकू डे 2023 का जो थीम रहा है ना, तो ये रहा है आपका वी नीड फूड, मतलब हमें खाना चाहिए, तबाकू नहीं चाहिए, ठीक है। Next question, which bank launches new logo with make life rich campaign. अब ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैसे सारे के सारे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब आपको बताना है किस बैंक ने लाइफ की, लाइफ की बचाओ रिच अभियान को साथ, सॉरी, किस बैंक ने लाइफ को बनाओ रिच अभियान के साथ नया लोगो लॉन्च किया है, ये आपको बताना है। Yes bank, H D F C bank, world bank या फिर एस बी आई बैंक। तो देखिए येस बैंक ने जो है ये लॉन्च किया है मेक लाइफ रिच कैंपेन, ठीक है, विथ न्यू लोगो। अगला क्वेश्चन है the world's first three D printed Hindu temples was built in which state of India. दुनिया का पहला three D printed Hindu temple जो है ये कौन से राज्य में बनाया जाएगा? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना या फिर मध्य प्रदेश। तो ये आपके ऑप्शन नंबर सी तेलंगाना राज्य में बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है Hyderabad is situated on the bank of which river. Hyderabad शहर कौन सी नदी के किनारे बसा है? मूसी, चंबल, झेलम या फिर गोदावरी।
हैदराबाद मूसी, कंब चंबल हो गया आपका कोटा, झेलम हो गया आपका श्रीनगर और गोदावरी हो गया आपका नासिक। ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन है, Ghana bird national park is located in which state of India. अब आपको बताना है घना बर्ड नेशनल पार्क जो है ये कौन से राज्य में है? उड़ीसा, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या फिर राजस्थान। तो देखिए घना बर्ड नेशनल पार्क जो है ये है आपके ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, Pench national park is located in which state of India. अब आपको बताना है पेंच नेशनल पार्क जो है ये भारत के कौन से राज्य में है? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर राजस्थान। तो ये है आपके option number B Madhya Pradesh. अगला क्वेश्चन है, which state is largest producer of litchi in India. Bharat, Bharat का कौन सा ऐसा राज्य है जो लीची का सबसे बड़ा उत्पादक, लीची का भी सीजन भी है? तो बिहार जो है ना ये सबसे बड़ा, और बिहार में एक स्टेट आता है, क्वेश्चन ऐसे नहीं आता, ऐसे करके क्वेश्चन आता है, which city is largest producer of, largest producer of litchi, या फिर क्वेश्चन ऐसे आता है लीची सिटी हम कौन से शहर को कहते हैं? तो ये है बिहार का मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर याद रखना है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन है, which instrument is used to measure the depth of water in the soil. अब आपको बताना है कि मिट्टी में जल की गहराई मापने के लिए कौन सा यंत्र का यूज किया जाता है? टेंसोमीटर, लाइजीमीटर, लैक्टोमीटर या फिर फैदोमीटर। तो देखिए वो जो इंस्ट्रूमेंट है जो यूज़ किया जाता है ये है आपका ऑप्शन नंबर ए टेंसोमीटर। और जो ओशियन का डेप्थ मतलब ओशियन में जो पानी है उसकी गहराई नापने के लिए यूज़ किया जाता है वो होता है आपका फैदोमीटर। ठीक है, और कल हमने ये क्वेश्चन आज ही सुबह में देखा कि लैक्टोमीटर जो है ये दूध की शुद्धता नापने के लिए यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, what is the percentage of nitrogen in calcium ammonium nitrate. Calcium ammonium nitrate में नाइट्रोजन कितना परसेंट होता है? Twenty percent, twenty two percent, sixteen percent या फिर 26%। तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी 26%। अगला क्वेश्चन है, in which country was the Poson festival held. अब आपको बताना है पोषण पर्व जो है वो किस देश में आयोजित किया गया? इंडिया, श्रीलंका, नेपाल या फिर भूटान। तो देखिए पोषण फेस्टिवल जो है ये आपके श्रीलंका में आयोजित किया गया, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, which state has launch माँ तुझे प्रणाम योजना। माँ तुझे प्रणाम योजना जो है ये कौन से, कौन से स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है? अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। तो देखिए माँ तुझे प्रणाम योजना मध्य प्रदेश के द्वारा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, which airline has been launch the environment airline of the year 2023। अब आपको बताना है कि किस एयरलाइन ने वर्ष 2023 की पर्यावरण एयरलाइन नामित किया गया? IndiGo Airways, Etihad Airways, Qatar Airways या फिर स्पाइस जेट एयरवेज। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका एतिहाद एयरवेज, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book the power of one thought. अब आपको बताना है the power of one thought के लेखक कौन है? बी के शिवानी, राघव राजा, पारुल ठाकुर या फिर अभिलाषा शाह।
तो देखिए राइट आंसर होगा आपका कौन है, इसके लेखक हैं बी के शिवानी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है where is the headquarter of Indian meteorological department, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम आईएमडी बोलते हैं। तो आपको बताना है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई, पुणे, चेन्नई या फिर न्यू दिल्ली। तो देखिए इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है इसका हेडक्वार्टर है आपका ऑप्शन नंबर बी पुणे में। अगला क्वेश्चन है in which state is the world longest highway tunnel located. अब आपको बताना है कि दुनिया का सबसे लंबा राजमार्ग सुरंग किस राज्य में स्थित है। इंडिया का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा अटल टनल, ये है आपके option number C Himachal Pradesh. अगला क्वेश्चन है Shigar river is a tributary of which river. अब आपको बताना है सिगार नदी किसकी सहायक नदी है, सिंधु, सतलज, चेनाब या फिर यमुना। तो देखिए शिगार रिवर जो है ये सहायक नदी है सिंधु नदी की, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है which of the following is in state list. आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है वो स्टेट लिस्ट में आता है। एक स्टेट लिस्ट में आता है, बाकी के ये जो तीन है ये स्टेट लिस्ट में नहीं आते हैं। तो देखिए रेलवे पुलिस जो है ना ये स्टेट लिस्ट में आता है, ठीक है, बाकी corporation tax, census, economic, social and planning ये नहीं आते हैं। And the last question is, और आप मुझे कमेंट में बताना आपके थर्टी में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए। The ladder curve is a relationship between, ladder curve जो है ये किसके बीच का रिलेशनशिप बताता है, रिलेशन बताता है revenue and expenditure, unemployment and inflation, tax rate and tax revenue, economic and planning. तो देखिए लैडर कर्व जो है ये बताता है हमें relationship tax rate and tax revenue के बारे में, ऑप्शन सी। तो वीडियो का ही एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पे आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।